स्टूडेंट ok biology में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं समसूत्री कोशिका विभाजन के बारे में। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कोशिका विभाजन का, समसूत्री कोशिका विभाजन, जिसको अपन mitosis भी कहते हैं। तो इसे पिछले वाले वीडियो में हमने कोशिका चक्र के बारे में पढ़ा है और कोशिका विभाजन के बारे में कुछ बेसिक बातें भी पढ़ी थी, तो उन वीडियो को आप देख सकते हैं कोशिका विभाजन वाले प्लेलिस्ट में जाकर। आप जैसे नाम पर क्लिक करोगे ok biology by BSS, उसमें प्लेलिस्ट में आप कोशिका विभाजन नाम से हेडलाइन एक पार्ट का नाम है, उसमें जाके आप उन वीडियो को देख सकते हो। तो आज का अपन का टॉपिक है समसूत्री कोशिका विभाजन, तो इसको अपन पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले अपन इसकी बेसिक बात करते हैं। देखो, समसूत्री समान, सम यानी समान, सूत्र यानी होते हैं, सूत्र यानी गुणसूत्र, समान गुणसूत्र रहते हैं। कहने का मतलब है, जैसे अपन पहले पिछले वीडियो में आपको बताया जा चुका है कि ऐसा कोशिका विभाजन है जिसमें पुत्री या संतति कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या मातृ कोशिका या जिसको मूल कोशिका कहते हैं उसके समान होती है। जैसे हमारी मूल कोशिका है जिसमें छियालीस गुणसूत्र है, जब इसके अंदर समसूत्री विभाजन होता है तो छियालीस के छियालीस गुणसूत्र ही रहते हैं, कोई कमी नहीं आती है गुणसूत्रों की, बराबर रहेंगे एकदम। तो ये संतति कोशिकाएं या इसको हम क्या कहेंगे, पुत्री कोशिका भी कहेंगे, पुत्री कोशिकाएं भी कह देंगे इसको अपन। तो ये जो एक कोशिकाएं विभाजित होकर दो कोशिकाएं बन रही है, तो गुणसूत्र बराबर है इसमें, तो ऐसा विभाजन, ये जो पुत्री कोशिकाएं बनी है किस विभाजन से बनी है, ये समसूत्री विभाजन से बनी है। अब जब समसूत्री विभाजन से कोई कोशिका बनती है तो वो गुणात्मक और मात्रात्मक रूप से बिल्कुल समान होती है, क्वालिटी एंड क्वांटिटी रूप से बिल्कुल सेम रहती है अपनी मदर सेल या मातृ कोशिका से। mitosis को हम अप्रत्यक्ष विभाजन कह रहे हैं या इसको अपन कह रहे हैं इनडायरेक्ट डिवीजन, ये भी आपको पहले बताया जा सकता है। इनडायरेक्ट का मतलब ये सीधा सा नहीं होता है, मतलब इसको अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट विभाजन भी कहते हैं, क्योंकि केंद्र का विभाजन सीधे न होकर विभिन्न प्रावस्थाओं जैसे प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज के बाद होता है। ये अवस्थाएं आती है इनके बाद जाके केंद्र का विभाजन होता है, सीधा डायरेक्ट केस केंद्र का विभाजित नहीं करता है। तो ऐसा विभाजन क्या कहलाएगा, अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट डिवीजन। अब देखिए अपन पढ़ रहे हैं mitosis करने वाली कोशिकाएं, तो कहाँ कहाँ होता है mitosis? तो सबसे पहले हमारी जो बॉडी सेल होती है, कायिक कोशिकाएं, किसके अंदर, कायिक कोशिकाओं में, जिसको अपन क्या कह रहे हैं, बॉडी सेल्स भी कह रहे हैं, तो उनके अंदर आपको ये देखने को मिलेगा समसूत्री विभाजन वहीं पर पाया जाएगा। इसके अलावा दूसरा नंबर जो जनन करने वाले ऊतक होते हैं, जनन करने वाले जो ऊतक ऊतक हैं या कोशिकाएं हैं, अब वो भी कब, अर्धसूत्री विभाजन से पहले के, अर्धसूत्री विभाजन से पूर्व, जब उनमें अर्धसूत्री विभाजन हो, हो जाएगा उससे पहले जो भी ऊतक होंगे वो भी तो अपनी संख्या को बढ़ाएंगे। जैसे मान लीजिए ये कोई कोशिकाएं हैं, इनके अंदर छियालीस गुणसूत्र है, ये अपनी संख्या को लगातार बढ़ा रही है, छियालीस छियालीस कर रही है, तो इनमें जो कोशिका विभाजन वो कौन सा हो रहा है, समसूत्री विभाजन। लेकिन जब इसमें अर्धसूत्री विभाजन होने लग जाएगा तो इसमें गुणसूत्र कितने हो जाएंगे, तेईस तेईस हो जाएंगे, तेईस तेईस हो जाएंगे इसके अंदर। तो अर्धसूत्री विभाजन से पहले जो जनक ऊतक होता है उसकी जो कोशिकाएं होती है उसमें जो विभाजन चल रहा है वो कौन सा चल रहा है, mitosis या समसूत्री विभाजन चल रहा है। कौन सा चलेगा, समसूत्री विभाजन। इसके अलावा बीजाणु, बीजाणु के अंकुरण के समय के समय जब कोई बीजाणु बनता है पादप में तो उसका अंकुरण होता है, तो उसमें भी कौन सा विभाजन होता है, mitosis होता है। अर्धसूत्री विभाजन के बाद में एक संरचना बनती है जिसका नाम है युग्मनज, जिसको अपन जाइकोट भी बोलते हैं। ये जब विकास करता है, भ्रूण बनाता है, तो इस युग्मनज में भी कौन सा विभाजन होता है, समसूत्री विभाजन ही होता है। हालांकि युग्मनज का निर्माण युग्मकों के निर्माण से संलयन से होता है, लेकिन युग्मनज के बाद में जब युग्मनज ग्रोथ करेगा तब उसमें समसूत्री विभाजन ही चलेगा। और जो भ्रूण बन, बने, बन जाएगा, युग्मनज से भ्रूण बन जाएगा, और उस भ्रूण का जो आगे विकास होगा, भ्रूण के विकास या जिसको अपन परिवर्धन भी बोलते हैं, तो परिवर्धन के दौरान भी यही विभाजन चलता है। तो इस तरह से बहुत सारी जगह हो गई। काय कोशिका मेन तो ये है, अपनी जो बॉडी सेल होती है ना वहाँ पर, इसके अलावा जनन करने वाले ऊतक अर्धसूत्री विभाजन से पहले पहले। इसी तरह से युग्मनज में भी होता है, भ्रूण के विकास और परिवर्धन के समय भी होता है। कोई जहाँ पर घाव हो गया वहाँ पर भी समसूत्री विभाजन होगा, हमने टहनियाँ काट दी, नई नई टहनियाँ आ रही है तो वहाँ पर भी समसूत्री विभाजन होगा। तो कहने का मतलब है हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी ऐसी जगह होती है जो वहाँ पर समसूत्री विभाजन चलता रहता है। अर्धसूत्री विभाजन को छोड़ दो बस आप, एक जनन कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन से युग्मक बनते हैं, उस कोशिका को छोड़ के बाकी हर जगह पर समसूत्री विभाजन मिलेगा। चलिए इसकी डिस्कवरी या खोज के बारे में अपन चर्चा करते हैं। खोज कैसे हुई इसकी? देखिए एक साइंटिस्ट हुआ था वाल्टर फ्लेमिंग, वाल्टर फ्लेमिंग जिसको अपन शॉर्ट में डब्लू फ्लेमिंग भी बोलते हैं, ने इसको सबसे पहले खोजा था। ये याद रख लिया बस, डब्लू फ्लेमिंग ने सबसे पहले खोजा, वह mitosis नाम दिया, mitosis नाम दिया, ये याद रखिएगा आप। डब्लू फ्लेमिंग ने खोजा और mitosis नाम दिया था। हालांकि इसका जो वर्णन है, तो विस्तृत वर्णन किसने दिया, विस्तृत वर्णन जिसने किया वो साइंटिस्ट थे एक तो स्लीचर, व विस्मैन, ये दो साइंटिस्ट हुए थे, स्लीचर और विस्मैन। तो इसको अपन ऐसे लिखते हैं, स्ली स्लीचर एंड विस्मैन, विस्मैन, ये दो साइंटिस्ट, इसने इसका विस्तृत वर्णन दिया था। और इन्होंने ये बताया था कि विस्तृत वर्णन का मतलब है, इन्होंने ये बताया था कि इसमें केंद्र का विभाजन होता है पहले और उसके बाद में कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है। तो स्लीचर और विस्मैन के द्वारा ये बताया गया था। अब बात करते हैं mitosis होता क्या, होता क्यों है, इसका कारण क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, mitosis का कारण क्या है, क्यों होता है ये। तो देखिए मान लीजिए ये कोई जीव है, ये एक पहले छोटा सा था, फिर ये इस, इस तरह से बड़ा हो गया, फिर ये और बड़ा हो रहा है, मतलब अपने एक मान रहे हैं इसके अंदर मान लीजिए पहले दो कोशिकाएं थी, फिर इसके अंदर विभाजित होकर ये चार कोशिकाएं हो गई, फिर ये इसमें विभाजित होकर आठ कोशिकाएं हो गई, इस तरह। लेकिन ये भी तो हो सकता था कि ये दो कोशिकाएं विभाजित नहीं होती और ये स्थिति हो जाती कि इसमें दो ही कोशिकाएं रहती, फिर ये दो कोशिकाएं हैं वो अपना आकार बढ़ा कर लेती और ये बड़ा हो जाता, फिर ये दो कोशिकाएं और आकार बढ़ा कर लेती फिर ये बड़ा हो जाता। लेकिन तब क्या होता, देखिए एक बड़ी जो कोशिका होती है उसमें जो केंद्र का कंट्रोल होता है उसके चारों ओर वो कंट्रोल कम हो जाता है, केंद्र का कंट्रोल। तो इसका एक कारण है, देखो इसके अंदर ये है कि एक कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स होता है। देखिए अपने एक कैरियो आपका प्लाज्मिक इंडेक्स, ये इंडेक्स इसको अपन शॉर्ट में के आई बोलते हैं। के आई में असंतुलन होने पर mitosis हो जाता है या होता है। असंतुलन हो गया। असंतुलन का मतलब है, देखो के आई का एक सूत्र है अपने पास, के आई आखिर होता क्या है, तो कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स का मतलब होता है V N volume of nucleus, फिर volume of cytoplasm minus V N, ये एक सूत्र होता है। मतलब इसको तो बोलते हैं अपन केंद्र का आयतन, केंद्रक का आयतन, और ये है वी सी है कोशिका द्रव्य का आयतन, कोशिका द्रव्य का आयतन।
तो इसमें अपन एक भाग दे रहे हैं केंद्र के आयतन में कोशिका द्रव्य का आयतन माइनस केंद्र का आयतन निकाल के फिर भाग दे रहे हैं। तो इस के आई का मान इस तरह आना चाहिए था, लेकिन अगर के आई का मान अगर असंतुलित हो गया, बिगड़ गया, तो मतलब अगर मान लीजिए के आई का मान अधिक होता है तो होता क्या है कि साइटोप्लाज्म कम हो जाता है। जब के आई का मान अधिक होता है तो उसमें साइटोप्लाज्म कम होता है और जो छोटी कोशिका होगी वो ज़्यादा एक्टिव रहती है, केंद्र का उस पर कंट्रोल ज़्यादा होता है। क्योंकि एक छोटा सा क्षेत्र होता है, जैसे एक कोई देश होता है उसको छोटे छोटे राज्यों में बांटा जाता है, तो छोटे छोटे राज्यों में इसलिए बांट दिया गया है कि ताकि प्रशासन का कंट्रोल ज़्यादा हो सके। इसलिए होता क्या है कि छोटी कोशिका में जो छोटी कोशिका है उसमें केंद्र का नियंत्रण ज़्यादा होता है, पर एक बड़ी कोशिका है उसमें केंद्र का नियंत्रण बहुत कम हो जाता है। और जो बड़ी कोशिका में जो साइटोप्लाज्म होता है उसकी मात्रा भी बढ़ जाती है। ये साइटोप्लाज्म खूब बढ़ गया, छोटी कोशिका में साइटोप्लाज्म में कोशिका द्रव्य कम है और कम होने के कारण जो आपका के आई वो अधिक रहेगा। यहाँ पर साइटोप्लाज्म बढ़ रहा है, देखो नीचे की जो चीज़ बढ़ रही है तो ये धीरे धीरे के आई कम होने वाला है। तो स्थिति क्या होगी कि केंद्र का कंट्रोल कम हो जाएगा बड़ी कोशिका पर, इसलिए क्या होगा कि ये बड़ी कोशिका विभक्त होकर इसमें समसूत्री विभाजन हो जाएगा, इसके टुकड़े हो जाएंगे, इसके कोशिकाएं बनती जाएगी छोटी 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 छोटी। इसलिए यही है कि के आई को संतुलित करने के लिए के आई एक बिगड़े नहीं, उसका संतुलन बना रहे, इसलिए के आई को बनाए रखने के लिए बड़ी कोशिका का छोटी कोशिकाओं में विभाजन हो जाता है और छोटी कोशिका का नियंत्रण प्रभावी तरीके से होता है, केंद्र उसको प्रभावी तरीके से कंट्रोल कर पाता है। तो बस यही है। तो बड़ी कोशिका देखो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, जो बड़ी सेल होती है उस बड़ी सेल में जो साइटोप्लाज्म होता है वो बढ़ने से के आई, ये नीचे के वैल्यू जब बढ़ेगी तो ये फिर बढ़ेगी तो इसमें भाग लगेगा तो ये कम हो जाएगी, तो के आई कम हो जाता है। अब जब कैरियोप्लाज्म कम हो गया ना तो उसको वापस संतुलित करना है, जिससे केंद्रक का कंट्रोल सभी क्रियाओं पर प्रभावी रूप से नहीं रहता है, नहीं रहता। अतः के आई को बनाए रखने के लिए एक बड़ी कोशिका दो छोटी सेल में विभाजित हो जाती है, विभाजित हो जाती है। बस यही है कि एक जो बड़ी कोशिका है उसका साइटोप्लाज्म बढ़ गया, बढ़ने से के आई कम हो गया और केंद्र का कंट्रोल सभी क्रियाओं पर पूर्ण रूप से नहीं हुआ, इसलिए के आई को कम करना है या के आई को मतलब के आई को कम नहीं, के आई को बढ़ाना मतलब उसको संतुलित करना है। तो के आई को बनाए रखने के लिए इस बड़ी कोशिका को दो भागों में बांट दिया जाएगा। तो दो भागों में बांट दिया जाएगा तो के आई कंट्रोल में आ जाएगा और केंद्र का भी नियंत्रण है वो सही तरीके से हो पाएगा। इसीलिए बड़ी कोशिका है वो बड़ी नहीं है, जो कोशिका है वो अब आकार में बड़ी नहीं होती है और वो विभाजन ही कर लेती है, दो कोशिकाओं में बढ़ जाती है। तो ये इसका कारण है। देखिए mitosis का कारण है के आई को संतुलित करना, यानी केंद्र के नियंत्रण को बनाए रखना। तो बड़ी कोशिका है तो उतनी दिक्कत आती है, इसलिए छोटी छोटी कोशिकाएं होगी तो नियंत्रण भी अच्छी तरीके से रह पाएगा। और ये आपका कहलाता है का के आई का प्रभावी होना। अब देखिए नेक्स्ट इसके अंदर देख लेते हैं कि इसमें होता क्या है। तो समसूत्री विभाजन अगर कौन कौन सी स्टेप होगी, तो कौन कौन सी होगी समसूत्री विभाजन के अंदर अपन देखेंगे तो समसूत्री विभाजन में दो प्रावस्थाएं होगी, एक तो केंद्र का विभाजन, केंद्र का विभाजन, केंद्र के विभाजन के अंदर चार प्रावस्थाएं होगी, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और अंतिम अवस्था होगी टेलोफेज। ये और इसके बाद में केंद्र का विभाजन हो जाएगा। केंद्र के विभाजन के बाद में होगा कोशिका द्रव्य विभाजन, जिसको साइटोकाइनेसिस भी अपन कह रहे थे। कोशिका द्रव्य विभाजन, इसमें कोशिका द्रव्य विभाजन में क्या होगा, कोशिका द्रव्य और उसके घटकों का विभाजन होगा। तो पादप कोशिका जो होगी वो तो सेल प्लेट के द्वारा, सेल, सेल प्लेट मेथड से विभाजित हो जाएगी। और जो जंतु कोशिका होगी वो cell groove method, cell groove method यानी खांच विधि से, खांच विधि से ये विभाजित हो जाएगी। और कोशिका, पादप कोशिका किससे हो जाएगी, कोशिका पट्टिका विधि से। ये होने वाला है। तो अब इसमें अपन जो पढ़ेंगे वो सबसे पहले पढ़ेंगे समसूत्री विभाजन के चरण। चरण में पहला कौन सा पढ़ेंगे, केंद्र का विभाजन, और दूसरा क्या पढ़ेंगे, कोशिका द्रव्य विभाजन। तो पहला चरण पढ़ेंगे अपन समसूत्री विभाजन का पहला चरण।
का जो पहला चरण है उसको हम क्या कह रहे हैं, आपका केंद्रक का विभाजन, जिसको हम क्या कहेंगे अंग्रेजी में, कैरियोकाइनेसिस। अब इसमें चार अवस्थाएं पढ़ेंगे अपन, और वो चार अवस्था के अंदर मतलब इसमें हुआ होगा क्या, तो देखिए इसमें केंद्रक विभाजित होकर, केंद्रक विभाजन का मतलब है केंद्रक कोशिका है ये, इसमें ये केंद्रक है, इस कोशिका में केंद्रक विभाजित होकर दो भागों में बढ़ जाएगा, ये स्थिति आने वाली है। तो केंद्र विभाजन का मतलब है गुणसूत्र भी विभाजित होकर दो भागों में विभाजित हो गए। तो इसमें ये जो जो क्रिया दिख रही है आपको, केंद्र का विभाजन होकर दो भागों में बट-, बटना, ये एक साधारण प्रक्रिया, सीधी प्रक्रिया नहीं है, ये चार अवस्थाएं होगी इसके अंदर। तो पहले प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज। तो केंद्र का विभाजन का मतलब है इसमें केंद्र विभाजित होकर दो पुत्री कोश केंद्रकों में या दो संतति केंद्रकों में बट जाता है, और सेल के जो गुणसूत्र होते हैं वो भी विभाजित होकर दो भागों में बट जाते हैं। अब ये जो इसमें चार फेज होती है, इस चरण में चार अवस्थाएं होती है। मतलब केंद्र का विभाजन कितनी अवस्था में से होता है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टेलोफेज, ये चार अवस्थाएं होगी। तो सबसे पहले अपन कौन सी प्रावस्था पढ़ेंगे, प्रोफेज। कौन सी पढ़ेंगे अपन, प्रोफेज, जिसको अपन हिंदी में क्या बोलते हैं, पूर्वावस्था। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावस्था है। अब इनको एक एक को अपन डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, और कल अपन हर वीडियो के अंदर एक एक अवस्था को बड़े डिटेल से पढ़ने वाले हैं और आपको अच्छी तरह से समझाने वाले हैं। तो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे प्रोफेज। देखो ये पहली अवस्था है, सबसे लंबी प्रावस्था है, तो इसको अपन डिटेल से पढ़ने वाले हैं कि इसके अंदर होता क्या-क्या है। तो आज के वीडियो के लिए बस इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।